नवजोच संग सिदू जिनने बीदना बाद भी अपना हाले तक नमा मंत्राला नहीं संभाल लेया परेशब्द वेच पंजाब सकतरे तेवेच सिदू दे दप्तर बाहर लगी तकती ते नवजोच सिदू दे नाम हेट नमा मंत्राला लेख देता गया परेशब्द बावजूद नवजोच सिदू खाले भी अपनी नमे मंत्राले तों दूर ने ये दो तस्वीरां पंजाब सकतरे तेच पंजवेच फलोर दिगारी पहली तस्वीर 26 यानि कि आज़दी है दूजी तस्वीर भी जूंदी है इना तस्वीरां चे खास गाले है के नाम एक है पर मंत्राले वाख वाख ने नवजोट सिंग सिद्व जिनना द बाकी मंत्र गणा मुक्ता मांत्री कैपटन अमर अबरेंब्र सिंघ câपण बदले से कैपटन द बाकी वजीर तोंपरें to the high command or there's a talks going on I don't know about anything but yes he will be able to answer this question in a much more better way. जेडा गालतुसी क्या है he should be dismissed immediately. नवजोट सिंग सिदू वर्सेज कैप्टन अमरिंदर सिंग यानि की पंजाब दे एक कैबिनेट मिनिस्टर वर्सेज पंजाब दे मुखमंतरी ये लड़ाई उस दिन तो शुरू हो गई सी जिस दिन पंजाब दे मुखमंतरी वलो लोकसभा चुना तो बाद पोर्टफोलियो चेंज कीते गए नवजोट सिंग सिदू ते ओम परकाश सोनी ने अ हजे तक भी अपने ओफिस दे वेचे नहीं पहुंचे यानि की चार्ज नहीं लगाया हाला कि जो नेम प्लेट है उस ते नमा पोर्टफोलियो चिपका दिता गया है लिख दिता गया है नवजोट सिंग सिदू जो की कैबिनेट मिनिस्टर ने ओफिस पंजवे फ्लोर ते स इस तो कोजी देन पहला तो अनू तस्वीरां दिखाई हैं सी कि नवजोट सिंग सिदू दी नेम प्लेट पुरानी लोकल बाडीज दी ही लगी हुई सी लेकिन असूला दे साब कनूनी दे साबनार हुन नेम प्लेट बदल देती गई है लेकिन मंतरी साब आफिस दे वेच नहीं पहुंचे स्टाफ पहुंचदा है नेम प्लेट दे हिसाबना नमा पोर्टफोलियो लगा देता गया है सारी तैयारी हो चुकी है लेकिन लडाई जारी है लडाई हाई कमांड तक पहुंच चुकी है औल इंडिया कॉंग्रेस कमेटी तक पहुंच चुकी है राहुल लगाएगा इसी कि लोकल बॉडी जो परफॉर्म नहीं कर पाई पंजाब दे विच जिस करके लोकसबादियां चोणा विच शेर दी वोट कॉंग्रेस नहीं पाई इलजाम कैप्टन अमरिंदर सिंग वलो लगाएगा इसी लेकिन नवजोत सिंग सिद्धू ने डॉक्यूमे जारी है नवजोत सिंग सिद्धू अडे हुए ने हजे तक मंत्राला जोएन नी कीता लेकिन सेक्टी एट दे विच आफिस दे बार प्लेट है जेडी और नवे पोर्टफोलियो दे हसाब नड बन चुकी है लग चुकी है यानि कि आफिस नवे मंत्री दा तियार हो चुका पावर मनिस्ट्री नवजोत सिंग सिद्धू नो दिती गई है पहला लोकल बाडी मनिस्ट्री सी ओ लोकल बाडी मनिस्ट्री ब्रम महिंद्रा नो दिय दिती गई है तो अंदास दिये कि ओम परकाश सोनी ने वी आवाज खड़ी कीती सी जिना नो सिख्या मंत्री तो मेडि जो लड़ाई चाल रही है जो कॉनफलिक्ट चाल रहा है वो हजे तक नहीं खतम होया सेक्टियेट दे विच पंजवे फ्लोर थे आज ही ये नंबर प्लेट जिड़ी है नेम प्लेट लगाई गई है नवजोत सिंग सिदू दी नवे पोर्टफोलियो दे सावना ले से तरह ब देख खिलाफ ने क्योंकि परफॉर्मेंस बेज़ पोर्टफोलियो चेंज होए सी परफॉर्मेंस जो नहीं दिखा पाए सी उनना पोर्टफोलियो चेंज कीते गए सी और इलजाम लगाए गए सी नवजोत सिंग सिदू थे कि लोकसबा दे विच जेकर शेरान दी वोट सि और नवजोत सिंग सिदू ने कैबिनेट मीटिंग दे विच भी पाग नहीं लिया सीगा सो ए आज एक नवी डवेलपमेंट नवजोत सिंग सिदू दी हाला कि आपस दे विच की चाल रहे है हाई कमांड तक की गल्ला उठ रही है ने उतों जानकारी आनी बाकी है लेकिन से नेम प्लेट साच चुकी है सो वेट है ता सिर्फ नवजोत सिंग सिदू दे बैठन दी देखने हैं कि नवजोत सिंग सिदू अपनी पावर मनिस्ट्री थले बैच दे है या अपने नाम दे नाल कोई होर ओदा भी लिखां दे है क्योंकि बहुत सारी गल्ला चल रही हैं न कि नवजोत सिंग सिदू वलो पंजाब परदेश कॉंग्रेस कमेटी दी परदान गी दावा भी कीता जा रहे हैं शायद हाई कमांड कोई वड़ा ओदा भी दे सकती है जिस नाल नवजोत सिंग सिदू दा जेड़ा पोजीशन है उसनू पैसिफाई कीता जा सके तो इस सार सेक्टरी एट चेंडिकेड फिलहार हुन समेक ब्रेकदा ते ब्रेक तो बाद मुड हुने जल्द हाजर कैप्टन अते सिद्धू चे तालखी उसमें गंबीर हुई सी जो दो नवजो सिंग सिद्धू ने बठिंडा चे फ्रेंडली मैच बाड़ा ब्यान देता सी इस ब्यान तो बाद लगा तार दोमे लीडर आमू सामड़े बने हुए ने अजेहे बिच दोमाई लीडरा ने अजेही के ब्यान बाजी कीती के इनना ते रिष्ट्यांच कडवाहाट वाद ही गई नवजोत संग सिद्धू दा एओ ब्यान है जिसने कैप्टन अते सिद्धू दे रिष्ट्यां ते आगते के वड़ा कम कीता क्योंके पहला ही दोमाई लीडरा दे रिष्टे सुखा में नहीं सान बस जिमेही सिद्धू ने बठिंडाज फ्रेंडली मैच वाड़ा ब्यान देता कैप्टन ने भी साफ साफ कह देता कि सिद्धू सिर्फ मुख मंतरी वानना चाहूंता इसलिए जहीं प्यान दे रहे हैं कुछ चाहते हैं मेरे साथ कोई उनकों मैं तो इसको बच्पन से जानता हूं सो मुझे तो इसके साथ कोई I have no difference of opinion with him but he probably wants to become chief minister and replace me that's his business लेकिन जो timing उसने किया one day before the election that was wrong उसका असर अगर कुछ पड़े तो पार्टी पड़ेगा not on me party जो लड़ रहे हैं उनके उन पर पड़ेगा क्या election के बाद अनुशास्त कारवाई हो सकती है sir उनके कि लापड़ेगा It is for the central now leadership to take notice of this जो अखभारों में मैंने देखा है कि उनने notice लिया है and they will probably after this election अभी तो एक दो दिन तो इसी में फ़से रहेंगे उसके बाद कुछ देखेंगे I am sure they will look at it Because Congress party does not believe in discipline मैंने बहुत देखा है मैं उजे पचास साल हो गई I have seen it and they will not accept things where you can damage the party Otherwise you are free to say what you want But जहां से कोई party को damage करे वो गरत जेजदेन लोकसवा चोना दे नितीजी आई मोखमात्री कैप्टेन अमरेंदर सिंग ने हारता ठीक रा सिदू ते पन्नेया आते केहा सिदू एक दिन बाद भी बोल सकता सी कैप्टेन नो जवाव नव जोद सिंग सिदू ने भी देता सिदू ने पुछे आ सियम मेनुदसन चाली साना अच बठंडा सीट जिती कदू एक बार जदो वेर गौन इंट बैटल इफ यहाद ने इन डिफरेंस अपिनियंद्या से तुसे पुछे अची बठंडे विच्छे एक दिन बाद नी कह सेदा सी जरूर एक दिन पैला कहना है किसे दाना नहीं लिया सी मैं थे इन्नी गल कई बठंडे थे तुसी रिजल्ट देख लो भी बोटना कितों शिफ्टों यहां सी लास्ट जे कोई हारे आ उन्ने क्लोज मार्जन दे उते हो मनपीपा जी घारे सी ठीक है और कितना हरे सी उन्नी अनेलिसिस करके मैं थे इन्नी गल की जड़ा कांगरस दे पिठ चे छुराप वोगदा है उन्नी ठोक देओ इच की गलता है के दाना लिया कि फिर केसे नों क्यों टीस पवे इस गल देगते कैप्टन मेर्ज दे तर किखाए स्टेट मेर्ज मैं पहला भी गया रहा है पहला किते ही जो गल नहीं किती है और पहला ना किती है जो फिर के लिए उन्नी गल थी मैं सीड़ी य tyreस की खिई देख ला है वह भूत वह आप करदा है कैप्टन नो जवाव नवजोद सिंग सिद्धू ने विदेता सिद्धू ने पुछेया सियम मेनु दसन चाली साल नाच बठिंडा सीट जिती कदों मैं कहता सिद्धू लूँ कि इस इशू आई सेन्स मेन चौस्टास समसी तो जब इसकाष्टास बठंडा कि बठंडे चीप यहां घ्री तो जित बठंडे थी मैं थामा जान जान चांद जिते बादले मैं तो लक्री बादलान उमारे यही अषी मेरी लड़ाई विरोधी यह मैं जाकर उते ललकरा मर रहा है तू मैंनो 10-40 साल आजी बठंडा कर जिते हैं सिदू ते ठीक रहा फोड़ना बड़ा साउखा है दोग बंदे खड़े करके कहा दे ना जी बठंडा सिदू करके हार गे जाजी बठंडा चाली साल जब जड़ों बादल सामनें सी काथ जित्तिचन सी प्रफाण मेरा चोटा पाइ टिकू भी लड़े इकलक भी है वह दोगगई एक बार बठेंडा कानमे देवेच जिती सी, ओधो काली दलने बाइकाट करता सी, खली कांगरस लडी सी, कांगरस सामने कोई आजी नी सी, तो जोटे खड़ा करते हो जिती, समझे नी, 1980 तो लेके काद जिती है बठेंडा, बाद लाँ देखाड़ जिती, मतलब गल्ली है कि मत कैप्टन अमरेंदर संग एथे ही ना रुके, ओना क्या के सिदू दे मंत्रा लेकार शेरी वोट कटी है, तो दर सिदू ने भी काम गिनाओंच धेर ना लाई अँछ मतलब टाता है बादा लेकल लुटासपुर, बत्हिंडा, संग्रूर, जिती है आप लगी वोट कटी है फ्ली है। लोग, मैं डंके दी चोटते कहना, कि urban area has played a pivotal role in congress party's victory मतल्याद, तुरीजी urban area, congress party दा result आठ सीटा, तेरा चो, 61%, 60%, चुरिंजा सीटा, PPC दे असाफ दे नाड, Punjab Pradesh Congress Committee दे असाफ दे नाड, urban दे semi-urban, ऐस वार 54 चुरिंजा सीटा, जो जटियाने, urban areas, urban semi-urban areas, the result is 63%, त्रेट सीटां दे विच्चों, rural areas ने भी कमाल कीती है, और वसी साँजी collective responsibility है, वोना ने भी 35 सीटां त्रेट चो जटियाने, वोना दे result, कुछ बंजा परसेंट, जटे प्योर urban segment ने, वो पच्ची ने, पच्ची चो कांगरस सोडा ज़ती है, result, चाउट पेंट परसेंट, हुन अब जोट सिंग सिदूदा साफ साफ कहना है, कि जो मर्जी हो जावी, वो अपने असूला थी, आज नहीं आउंदेंगी, मैं आते उंगल चकी है, ना मैं आज चकूँगा, लेकिन मेरे को ले दे के, मेरी इज़त और मेरा ना है, ओ मेरे प्यो सदार्प गुवान सेंग स्वतंतता सनानीने मेनु देता है, संसकारां देता और देता है, उते दागनी लगन देंदा मैं, I defend it very fiercely, I defend my name very fiercely, my credibility, my performance very fiercely, I have all the respect for every congressman, high or low, and it is my word of honor, I will never ever utter a word against my brethren, my fight, मेरी लड़ाई, हमें चाँ विरोधी आना रही है, आप पने आना नहीं लड़या से दूँगा, ये तपर तौहीन होगी ना सदार्प गुवान से दूगी, चटी पागोंने देती सी, तो काल कोले दी कोटडी च भी जाऊंगा ना, उत्रों भी चट्टाई नकलों। दो में वड़े लीडरना दा चगड़ा पहला ही हाई कमार्ड तक पहुंचुकी है, इस मामले ते हाई कमार्ड चुप है, अजय है च लोकसभा चुनना च हारत बाद, चमभी हाई कमार्ड अगे, ए दो में वड़े लीडर एक चनोती ने। होन रोकने को और छोटे जहे ब्रेक लेए कैप्टर नते नवजो संग सिदूच सरकार बंढ़ जाई थंडी जन्ग शुरू होगी सी। सब्दे बेच होन सवाल हाई कमार्ड चोट रेने के आखिर हाई कमार्ड चुपके हुआ है। कहां गया वो पंजाब जो जाना जाता था ग्रीन रेवल्यूशन के लिए आज वो चिट्टे की वज़े से जाना जाता है। भाग बाबा बादल भाग कुर्सी खाली कर। सिद्धू प्रकासिम बादल तो कुर्सी ता खाली कर वांच काम्याब हो गए। उन्दानों हुन अपनी कुर्सी ली लड़ाई लड़नी पहरी है। ए ब्यान जनवरी 2017 दा है। चदो नवजोद सेंग सिद्धू, बीजेपी नुचाड कॉंगरिस शामल होए सन। हुन पंजाब कॉंगरिस नवजोद सिद्धू बिबाग लीडर बजो जान जान देने। इस गलतों भी मुन करनी होए जा सकता कि कॉंगरिस विच भी पिछली दो सालां जे सिद्धू ने एक अलग पछान बना ली है। कि एही पछान सिद्धू दी हुन बाकियां दे पारी पैगी है। अज यहीच कई सवाल ने। हाई कमाण दी सिद्धू नू हला शेरी। नवजोद सिद्धू दी कैप्टन बारे रायते हाई कमाण चुप क्यों। हाई कमाण नवजोद सिद्धू न क्यों नहीं रोक रही। की हाई कमाण भी नवजोद सिंध सिद्धू नाल है। नवजोज सिद्धू बारे हाई कमांड दी चुपी कई स्वाल खड़े कर रही है क्योंके नवजोज सिद्धू न सिद्धी तौर ते सिखरली लीडर्शिप दा थापड़ा मनने जा रही है जो सिद्धू दे बागी तेवना राइंस पाष्ट भी हो रही है अजेहेच हाई कमांड सिद्धू ते इननी महिरबाण है क्यों हाई कमांड सिद्धू ते महिरबाण क्यों सिद्धू हाई कमांड ली राष्ट्री पदर ते को एक नामी चेरा की कॉंगरेच शामल होन समें सिद्धू नू तिते गेसान वड़े प्रोसे विदान सबा चोना समे कैप्टन दा बागी रोख हाई कमांड नू रड़करे है कोज सवाल अजेहेवी ने जो सिद्धू ते उठरेली अचानक सिद्धू सिद्धी चिनावती मुख मंतरी नू देली इने उतावले की हो गए अजेहे केडे कार्ण ने जिननाल सिद्धू नू लगया क्यों कैप्टन अमरेंदर सिंग नू विहोन फिक्का पा सकतेने ते उना दिथा पंजाब दी अगवाई कार्ण ले योग लीडर ने क्यों सिद्धू ने कैप्टन नू चिनावती देती पार्थ पाकिस्तान वोलू करतारपूर लांगा खोलन ता ऐलान करना करतारपूर लांगेली इमरान खा न भलू सिद्धून सिरा देना वड़ी गिंतीच शेक पईचारेच शिद्धून वावा मेलली इनन्य वाख्वाख मुद्या तो इलावा सरकारवेच जेही भी मुद्य ने जिनाते सिदुदी वकरी सोर रही जैं सिदुदी कैप्टिन सरकारवेच नहीं चलन देती गई जिस कारण whole दे रिष्टियां ची तलकी वदी कैप्टेन सिद्धू आमो सामने मेरां दी चोन प्रिक्रियाचो सिद्धू नू लांपी करन दा मामला जन तक तौरती सामने आया बिक्रम मजीटिया खिलाब कारवाई दी अपील कीती पर सिद्धू दी सुनवाई न होई कोज चोन भी आफसरां खिलाव कारवाई दियां सिफार्शन और अंगौलें कीता गया मंत्री मंदल दिया मीटेंगा दुराण भी कई मामलें ते सिद्धू दी वक्री सोर सब नुरड की माइनिंग नेती ते नवजोद सिद्धू दे सुजामा दा विरोध होया गयर का नुनिक का लोंडिंगा ते सिद्धू दा स्टैंड को यसर न विखा सके बेद भी मामलें ते बादलां ते कोज आफसरां खिलाव कारवाई ले सिद्धू दी ना सुने गई कोई भी पार्टी के से लूजर नुनी पलों दी जो साल पहला भी जदों आया सी ते बहुत लोग सी ऐसे प्रशांत किशोर जी, कैपनी साब, बहुत सारे लोग इते मैं ते अपनी वाइफ लो पे जैसे, लोपड़ी प्रिंस लूजर नुपड़ी प्रिंस लूजर और आया साल पंजाब कॉंगरस अंदर होर वी वथेरे लीडर ने जेडी टीसी ते पहुंचनली उताबले ने, एवी साफ है कि ओवी सिद्धू ने ने चेती टीसी ते ने पहुंचन देनगी जेडी टीसी ते पहुंचनली उतार सरे ने, क्योंकि उनना दा मनन जैसे सिद्धू नुपाट्टी जाही हाली दो साल होई ने उसे दून पंचावच कॉंगर्स दा वड़ा चीरा वन गया फिलहाली ये नहीं देश दुनिगर यें तमाम ख़वरां वेखन लित उसी वेखिदर हो एबीपी सांचा पंचाब दी हर बड़ी ख़वर दिली दी एबीपी सांचा ते जाके बेल आइकन दबाओ ते एबीपी सांचा नू सब्सक्राइब करो देश दुनिया दी हर बड़ी ख़वर तुहादे आपने फरोसे योग चैनल एबीपी सांचा ते